नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। मैंने तकरीबन एक डेढ़ साल पहले दोस्तों एक फ़िल्म की कहानी सुनी थी। उस फ़िल्म का नाम है what dreams may come ऐसे। तो बहुत सच में खूबसूरत वो कहानी मुझे लगी थी और वो जो कहानी है दोस्तों लाइफ आफ्टर डेथ के डेथ से रिलेटेड ही है, उससे ही संबंधित है। तो उस वक्त मैंने वो कहानी सुनी और मुझे, मैंने तभी तय किया था कि मुझे ये फ़िल्म देखनी है। लेकिन क्या हुआ दोस्तों कि जैसे हम किसी फ़िल्म की कहानी पूरे मुझे पता है और उसी वक्त उसको देखना, मुझे लगा कि बाद में थोड़ा सा समय जाने दो, बाद में उसको देख लूँगा। इस बा, बात को मुझे लगता है एक डेढ़ साल कुछ हुआ होगा। और बाद में अभी मतलब तीन चार दिन पहले दोस्तों मैंने मतलब फिर से मैंने उस मतलब वो ख्याल आया उस किता मतलब फ़िल्म का और मैंने सोचा कि अब मैं उसको देख लेता हूँ क्योंकि उसकी जो कहानी थी मैंने जो सुनी थी वो पूरी तरीके से अब मैं भूल गया था। तो इसलिए बहुत मशक्क़त करने करके बाद वो एक तो मिली फ़िल्म। और क्या हुआ दोस्तों, हिंदी में है वो अवेलेबल। तो उसके बाद मैंने वो देखी। तो पहले ही मैं आपको बता देता हूँ कि लाइफ आफ्टर डेथ और आत्मलोक से थोड़ा सा वो रिलेटेड मूवी है, लेकिन हम जिस तरीके से बात करते हैं आत्मलोक कैसा है या फिर क्या कर्म करने के बाद वहाँ पर क्या होता है, तो वैसा ही डायरेक्टर वो सोच कर या फिर उसकी तरीके से किताबें उसने पढ़कर उस फिल्म को बनाया है, ऐसा ज़रा भी नहीं है। मैं ये क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि वो जहाँ पर उसमें जो दिखाई है बातें, जिस तरीके से वहाँ पर कर्म को दिखाया है वगैरह, तो वैसा ही एकदम डिट्टो सारी चीज़ें होती है आत्मा के साथ, ऐसी बात नहीं है। बस उस फिल्म की जो अच्छी बातें मुझे लगी वो मैं आपके सामने मतलब रखने की कोशिश कर रहा हूँ। उस फिल्म की कुछ कहानी ऐसी है कि एक मतलब एक इंसान होता है, उसके दो बच्चे होते हैं और एक वाइफ होती है, और उसके जीवन में कुछ ऐसे हालात होते हैं कि पहले उसके जो दो बच्चे होते हैं वो मतलब इस दुनिया से चले जाते हैं और वो बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाता है। बाद में इसका भी बेचारे का एक्सीडेंट हो जाता है और वो भी इस दुनिया से चला जाता है और उस दुनिया में कहीं ना कहीं वो अपने आप को ज़िंदा पाता है और उस दुनिया के दो तरीके और वो जो दुनिया है वो किस तरीके से आखिर होती है वो उसको पता चलता है। और उसके बाद क्या होता है दोस्तों कि उसकी जो वाइफ है उसको उस दुनिया में मतलब आत्मलोक में उसको ये पता चलता है कि तुम्हारी वाइफ तुम्हारे पूरे परिवार के जाने के बाद वो बहुत ही ज़्यादा सदमे में चली गई और उसने सुसाइड कर लिया। तो ये सुनकर वो बहुत ही ज़्यादा मतलब उसको बुरा लगता है और उसके बाद वो अपने वाइफ को उस दुनिया में कैसे मिलता है और बाद में वो कैसे एक फिर से हो जाते हैं वो उस फिल्म में दिखाया है। तो एक मतलब प्लॉट जो है वो इस तरीके से कथानक इस फुल फिल्म का है। तो इसमें जो बहुत ही अच्छे से जो बातें मुझे अच्छी लगी तो वो मैं आपको कहता हूँ। सबसे पहले इसमें जो आत्मलोक दिखाया है या फिर स्वर्ग हम जिसको कहते हैं वो बहुत ही परफेक्टली एकदम दिखाया है दोस्तों। जैसे एनडीई में लोग अनुभव करते हैं, कहते हैं स्वर्ग का या फिर आत्मलोक का, वो सेम टू सेम तकरीबन एकदम आप मतलब मैं आपको सच कहूँ तो 90 टू 95 परसेंट सेम बहुत ही अच्छे से उसको दिखाया है। सिर्फ मतलब चीज़ें नहीं दिखाना, स्वर्ग मतलब हम एकदम से एक चीज़ की कल्पना करते हैं तो हम सोचते हैं कि ऐसे ही होगा, वैसे नहीं, बल्कि वहाँ पर फूल या फिर वो हमसे किस तरीके से अटैच होंगे, फूल फल पानी वगैरह, तो वो बहुत ही अच्छे से दिखाया है। एक ऐसा भी वहाँ पर सीन दिखाया है कि एक सुंदर तालाब है और उसमें हम आराम से चल के जा रहे हैं, मतलब उस पूरे मतलब तालाब का हम अनुभव ले रहे हैं, बाद में हमें डूबना है, उसमें तैरना है तो वो भी हम कर सकते हैं। मतलब आपकी जो दिल से इच्छा है उसको आप बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं। दूसरी उस फिल्म में इस तरीके से बात दिखाई है कि जब वो आत्मलोक में चला जाता है दोस्तों, कि तब वहाँ पर उसको एक आदमी मिलता है और उस आदमी को ये तो पहचानता नहीं, बड़ा वो आदमी होता है। तब क्या होता है, वो आदमी इसको बहुत ज़्यादा मतलब दिल से मदद करता है और बहुत ही उसके साथ खुश रहता है। और बाद में उसको ये पता चलता है उस इंसान को दोस्तों कि वो जो आदमी है वो कोई और नहीं है, वो उनका खुद का बेटा है। मतलब उनका जो बेटा है वो उनको दिल, दिल से उनको कुछ मदद करने की कोशिश कर रहा था। मतलब ये जो बात है वो इसलिए महत्वपूर्ण बन जाती है कि हमारे जो अपने हैं वो किसी तरीके से वहाँ पर हमारी मतलब मदद करने की कोशिश करते हैं। जैसे उसका बेटा भी आज इस दुनिया में नहीं था, लेकिन वो उस रूप में नहीं आया, वो उस रूप में ही क्यों नहीं आया, वो अलग रूप में क्यों आया। तो इसका एक क्लेरिफिकेशन हम इस तरीके से दे सकते हैं कि हमारा कोई अपना अगर हमें कुछ कहेगा तो हम उसको एक भावना के रूप में देख सकते हैं। जैसे मेरा कुछ अपना कोई इंसान कहता है मुझे तो उस चीज़ में मुझे इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन मैं उसको मान सम्मान दे रहा हूँ या फिर मैं उससे प्यार करता हूँ, इसलिए मैं उसके बातों का महत्व दूंगा। लेकिन फिर भी एक ऐसा इंसान जो जिससे हम प्यार वगैरह नहीं करते या फिर जो हमारे एकदम करीबी नहीं है, जो हमारे अच्छे के लिए कुछ हमें कहने की कोशिश कर रहा है और जो थोड़ा सा ज्ञानी है हमसे, ज्ञानी मतलब क्या है कि उसको चार पाँच मतलब चीज़ें हमसे ज़्यादा पता है, तो ऐसा अगर इंसान हमें कहेगा तो वो एक अलग हम भाव से देखेंगे। तो उनके बेटे को उस वक्त लग रहा होता है कि मैं एक अलग मतलब इंसान के रूप में उनको कुछ संदेश दूँ। तो वो एक बात मुझे बहुत अच्छी लगी कि उनको उस वक्त मतलब वो चीज़ महत्वपूर्ण लगी और उनको जब वक्त आया तब उसने कहा कि मैं तुम्हारा बेटा ही हूँ, और वो उससे मतलब बहुत ही ज़्यादा वो प्यार से उसके गले लगे। तो ये एक बात उसमें बहुत ही अच्छे से दिखाई है। बाद में उस फिल्म में दोस्तों नरक भी सच में एकदम परफेक्टली दिखाया है कि नरक आखिर कैसे होगा। बहुत लोग हमें मतलब हमें सवाल पड़ता है कि नरक आखिर कैसा होगा, तो वो एक उसमें बहुत ही अच्छे से दिखाया है। और जैसे विस्पर रतु और खुर्शीद भावनगरी जी ने कहा है कि जो नरक है वहाँ पर इतनी बुरी अवस्था होती है कि लोगों के पूरे शरीर भी नहीं होते, वो एक जगह से दूसरी जगह पर भी नहीं जा सकते। तो उसी तरीके से बहुत ही अच्छे से उन उसमें दिखाया है। आपको उसमें एक ऐसे ही नॉलेज के लिए आप ज़रूर मतलब पॉसिबल हुआ तो वो फिल्म देखना, तो इसमें मतलब आपको बहुत सारा उससे नॉलेज मिलेगा। बाद में उस नरक में किस तरीके से वातावरण होता है, किस तरीके से लोग दुखी होते हैं अपने कर्मों की वजह से। कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो बुरा कर्म करके वहाँ पर चले गए, लेकिन फिर भी उनको कुछ ऐसा नहीं लग रहा कि वो बुरा कर रहे हैं। अब बहुत बहुत ही ज़्यादा वो बुरी अवस्था में है अपने कर्मों की वजह से, लेकिन वो सुधर नहीं रहे, तो वो भी उसमें बहुत ही अच्छे से दिखाया गया है। और उसमें ये बात में भी अच्छे से दिखाया गया है कि जैसे हम सब लोग समझो अच्छे हो और हम एक अच्छे मतलब विकास के स्तर पर समझो आगे जा रहे हैं, तो ऐसे वक्त में हम अपने लोगों के साथ जिनसे हम सच्चा प्यार करते हैं उनके साथ वहाँ पर उस दुनिया में कैसे बहुत ही खुशी से जी सकेंगे, वो वहाँ पर बहुत ही अच्छे से दिखाया है। जैसे वो चारों लोग बहुत ही अच्छे समझो खुशी से जी रहे, तो वो बहुत ही अच्छे से वहाँ पर उसमें दिखाया है। जैसे हम अपने परिवार के साथ, हम उनके साथ जिनसे हम सच्चा प्यार करते हैं और ऐसे लोग जो हमसे दिल से सच्चा प्यार करते हैं, हम उनके साथ कैसे वहाँ पर जी सकते हैं। एक सच्चा प्यार जो है दोस्तों, उसकी कीमत मैं आपको सच कहूँ ना, पूरे दुनिया का ब्रह्मांड का जो भी मतलब मूल्यवान चीज़ें हैं उसमें भी हम नहीं तोल सकते, वो इससे बड़ा है, बहुत ज़्यादा बड़ा। तो इस तरीके से जो सच्चा प्यार है, जो निस्वार्थ प्यार है, वो वहाँ पर बहुत ही अच्छे से मतलब बखूबी से हम वहाँ पर उसको देख सकते हैं।
और सबसे आखिर बात दोस्तों, ये तो मुझे बहुत अच्छी लगी कि जैसे हम पृथ्वी वहाँ पर आत्मलोक में बहुत ही अच्छे से एक दूसरे के साथ है, हमारे अपने लोगों के साथ, और जब नौबत आती है फिर से जन्म लेने की, तब थोड़ा सा हम घबराते हैं। जैसे मैं आपको बोलूँ कि आप खुशी से वहाँ पर अपने परिवार के साथ हो और अब आपको पृथ्वी पर जन्म ले गए तो लेना है तो मतलब डर जाओगे, या फिर मैं भी डर जाऊँगा, मुझे भी थोड़ा सा एकदम थोड़ा सा घबराहट होगी कि अरे यहाँ पर तो मैं उनके साथ बहुत ही खुशी से हूँ, अब फिर से जन्म लेकर वहाँ पर कैसी ज़िंदगी मेरे सामने आएगी हमें नहीं पता चलता। तो वो भी उसमें बहुत अच्छे से दिखाया है। उसमें वो जो दो कपल होते हैं, हस्बैंड और वाइफ, वो फिर से ट्राई मतलब सोचते हैं कि अब हम पृथ्वी पर जाकर जन्म लेंगे, और वो डिसाइड करते हैं कि हम कैसे एक दूसरे से मिलेंगे। तो बाद में वो दिखाया है कि वो पृथ्वी पर लौट आते हैं और उनकी फिर से मुलाकात होती है। तो वो एक बहुत अच्छे से दिखाया है। ये सच में छोटी छोटी बातें मैं आपको इसलिए समझाने की मतलब कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि हम जिनसे सच्चा प्यार करते हैं और जो हमारे सोलमेट्स होते हैं ना दोस्तों, वो हमसे कभी भी दूर नहीं जाएंगे। अगर वो दूर भी चले गए तो भी हम हम, हम वो मतलब हमारे ज़रूर पास आ जाएंगे। तो इस तरीके से जिनसे हमारा मिलना है, जिनसे हमारा जीवन मतलब जीवन में हम आगे बढ़ेंगे ये निश्चित है, जिनके साथ हम ज़िंदगी जिएंगे ये निश्चित होता है, वो हमारे कुछ ना कुछ परिस्थिति ही हमें मतलब उनके सामने लेकर आएगी, हमें उनके करीब लेकर आएगी और हम उनके साथ एक अच्छी ज़िंदगी जीने की कोशिश करेंगे। लेकिन सिर्फ ज़िंदगी में मिलने की बात नहीं है, उनके साथ अच्छी ज़िंदगी मतलब जीने की बात नहीं है, बल्कि कभी-कभी ऐसे ही दौर आते हैं जहाँ पर मतलब कोई किसी से मिलता है, बाद में वो बहुत ही अच्छे से एक दूसरे के साथ रहते हैं और बाद में कभी-कभी वो उनसे जीवन में चले जाते हैं, वो इस दुनिया से समझो चले गए, तो वो जो दुख है वो भी ऐसे नहीं होता है। इसलिए ये बात मतलब महत्वपूर्ण होती है कि वो अब जिस दुनिया में होंगे वो बहुत ही खुशी से होंगे और एक दिन हंड्रेड परसेंट ऐसा आएगा जहाँ पर हम उस दुनिया में उनके साथ बहुत ही खुशी से जिएंगे। तो इस तरीके से ये मतलब उसमें दृश्य दिखाए है और इस तरीके से मतलब एक इंसान के जीवन की या फिर एक आत्मा के जीवन की एक झलक हमें इससे पता चल सकती है। तो जिनको अगर पॉसिबल हुआ तो आप ज़रूर इसको मतलब देखने की कोशिश करें। और सच में मतलब ये बहुत सारी हमें चीज़ें सिखाएगी और एक कहीं ना कहीं एक सच्चा प्यार या फिर हमारे जो लोग हैं उनके साथ हमेशा हम कैसे कनेक्टेड होते हैं, वो सारी बातें आपको इससे ज़रूर पता चल सकती है दोस्तों। तो ऐसे ही मतलब हम किसी नए विषय को लेकर दोस्तों हम अपनी अगली वीडियो में मिलते हैं। तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों, अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।